आपके लिए बहुत हेलपफूल होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हमें बताने वाला हो कि आप कैसे जान सकते हैं अपने डेक्स्टॉप या लेप्टॉप का नेटवर्क का पासवर्ड तो यह ट्रिक काफी आसान है और यह ट्रिक आपको काफी helpful रहीगी क्योंकि आपके कुछ फ्रेंड्स ऐसे भी होंगे जिन जो नेटवर्क को यूज करते हैं वाइफा नेटवर्क को पर आपको उसका पासवर्ड नही बताते हैं तो आपको कुछ नहीं करना होगा उसका पासवर्ड जानने के लिए बस आपको ये ट्रिक फोलो करना होगी और ये ट्रिक एक मिनिट के अंदर अंदर आप इसली फोलो कर पाएंगे तो पूरी इस वीडियो को जानने के लिए इस वीडियो को पूरी देखें end में इसे आपको अच्छी लगे तो like कीजिए and please इस चैनल को subscribe कीजिए तो चलिए हम स्टार्ट नाद कीजिए तो आपको यहाँ पर वाइफाई का icon दिखता है तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है right click करना है right click करने के बाद open network and sharing center में जाना है तो यहाँ पर मैंने click कर दिया है फिर आपको कुछ अपने desktop पर इस type का interface दिखेगा interface open होने के बाद और कभी आपको यहाँ पर वाइफाई का निशान नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले आपको control panel में जाना है all control panel items में जाना है उसके बाद आप करना होगा यहाँ पर wireless properties पर wireless properties पर आप click करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर उपर दो चीजे देखने को मिलेंगी एक connection and security तो आप यहाँ पर security पर click करेंगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा network security key तो आप यही key जानने चाहते हैं तो आप यहाँ पर show character करके यहाँ पर आप इस password को देख सकते हैं पर मैं अभी से show नहीं कर रहा हूँ इस password को तो आप चाहें तो यहाँ पर click करके इस password को देख सकते हैं और किसी भी अपने device में वाइफाय को जो वाइफाय आपका friend यूस कर रहा है उसे अपने device में connect कर सकते हैं easily तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please मैं चैनल को subscribe कीजिए like कीजिए, comment कीजिए और share कीजिए thank you for watching my videos and more videos please subscribe my channel